हेलो बच्चों कैसे हो आपका स्वागत तिरपान स्टेडी सेंटर में आज जो हम करने जा रहा हैं 8.2 ठीक है 8.2 जो है हमारे लिए बहुत ही महत्वपून है क्यों क्योंकि इसमें हमने को साइन टैन कॉर्ट के बारे में समझेंगे ठीक है अभी हम मैं आपको इसका रूल लगलेशन समझाओंगा जो की बहुत ही महत्वपून है जो बच्चे यह समझ लेंगे समझ लिए कि उनको जो है 8 चैप्टर काफी हद तक असान हो जाएगा और यहां तक यह बरे क्लास में जब पढ़ेंगे तो उनको जो एंटी लॉग लॉग देखेंगे तो इसी बेस पर देखेंगे लेकिन कहता हूं न जब बातों को समझना है तो असानी से समझे लेकिन चैप्टर करने से पह वह तर नो दिक्राः तो जब रख सकते हो और जब यह स्क जूरघुआ तबी आगे आप बढ़ोगे जब जूरोगे नहीं तो आप मेरे साथे नहीं तो और नहीं होने के नाते आपको जूरना ही आपका फर्ज बनता है लेक्ट वह ते कभी भी आपको जो दिया जाता है व और 60 दिया जाता है और 90 दिया जाता है इसी base पे angles होते हैं ये तो आपको भी knowledge है और मुझे भी इस बात का समझ है ठीक है लेकिन यहां पर जो समझने वाली बात है वो है असान तरीका क्या है ठीक है अगर आपको ऐसे दिया हुआ है तो आप क्या लीख सकते हो इसको देखिए इसको लिख सकते हो 0.4 ठीक है अंडर रूट में रहेगा 1 upon 4 ये रहेगा आपका 2 upon 4 ये रहेगा 3 upon 4 और ये जो बनेगा आपका 4 upon 4 ये जो है method बहुत ही असान है ठीक है इस सब बच्चों को समझ में आ जाएगा ठीक है जो कमजोर से कमजोर बच्चे होंगे उनको भी ये चीजे बहुत ही असानी से समझ में आ जाएगा ठीक है सिरफ करने का अपना एक rule regulation होता है तरीका होता है जिसको आपको समझना जरूरी है ठीक है अब देखिए मैंने कुछ भी नहीं किया है सिरफ इतना करना है और solution करके हम sign, cost, ten, cost, sec, sec और cot को भी हम समझ सकती है जो बच्चे को नहीं भी समझ में आता है जो बहुत ही कमजोर है वो भी ये question को बहुत ही असान से stable को निकाल सकते है और exam में इसके regarding जो भी 8, 9, 10, 15, 15 नमर की question आते हैं उसको बहुत ही प्यार से solution कर सकते हैं तो इसको समझ लेना सभी बच्चों के लिए बहुत ही इंपोरेंट होगा क्यों क्योंकि इस क्लास में तो यह है दसमी क्लास में तो है ही है प्लस जो 1 करेंगे, प्लस 2 करेंगे, जो आगे पर हाई करेंगे उसके लिए भी बहुत ही इंपोरेंट रहता है क्यों क्योंकि यहां पर तो आपको 0, 30, 45 और 16, 90 डिगरी के वैल्यू है लेकिन उसके बाद आपको हर तरह के डिगरी के वैल्यू आपको देखना पड़ेगा जैसे हम एंटी लोग या लोग टेवल के नाम से जाना जाता है ठीक है, तो अभी इसका वैसिक समझना आपके लिए बहुत ही जरूरी है ठीक है, इसमें हमें कुछ नहीं करना है, सबसे पहले हम क्या लिखेंगे यहां पर तो आएगा, क्योंकि इसका टू टू अंग बनता है, आपको पता ना, टू इंटू टू बनता है, अंडरूट में है, तो यह बहार हो जाएगा अंडरूट से, ठीक है मैं अच्छे से समझा रहा हूँ, क्योंकि आपको अच्छे समझ में आ जाए, और दूबारा कन्फूजन नो हो, अब देखिए फोर का क्या बनता है, टू टू बन जाएगा, लेकिन अंडरूट का तो कुछ नहीं बनेगा, देखिए इस तरह से होगा, अंडरूट टू हो लेकिन आपको पता है कि अंडरूट टू में दो अंडरूट होते हैं यहां पर, यह दोस्तों समझना बहुत जरूरी है, तभी आप इसको सलूशन कर सकते हो, ठीक है क्योंकि अधूरा जनकारी हमने नहीं रखना है, हमने समझना है, तो ऐसे हो गया, अब देखिए इसको क् करोगे इसको यहां से स्डार करकें इतर साइड कर आओगे. जो कि असान रहेगा, तखिए यह रहेगा, सके अब बहुत बड़ी बात थी मैंने कितना असानी से स्को निकाल दिया है और सारे टेवल के वैल्यू भी भी हमें पता चल चुका है। अब इसमें हमने क्या करना है, देखिए, अगर आप simplify करोगे, अगर इसका 10 का निकालोगे, तो आपको पता ही कि अगर इसको cancel out कर दे, तो क्या बचेगा, देखिए, 1 upon 2 है, यहाँ पर, तो क्या होगा, यह प्लट जाएगा, अगर हम लिखेंगे तो, ठीक है, तो क्या होगा, 2 upon under root 3, तो यह cancel out जाएगा, तो क्या होगा, 10 के value जो होगा, पहले तो हम इसको करेंगे प्रफासिद, ठीक है, इसको करेंगे तो 0 आएगा, क्योंकि इसको divide करोगे तो 0 आएगा, ठीक है, उसके बाद इसको मैंने भाभी समझाई दिया, इसके बारे में, तो यह आपका होग जाएगा, 1 upon under root 3, और यह 2 से 2 cancel out जाएगा, तो 1 आजाएगा, यह 2 से 2 cancel out जाएगा, तो under root 3 हो जाएगा, और इसको आप कह सकते हैं, not defined, क्योंकि उल्टा डिवाइड करोगे, तो not defined जाएगा, उपर 1 रहेगा, नीचे 0 रहेगा, तो not defined जाएगा, ठीक है, इसको हो जाएगा क्या इसको प्रवासित नहीं किया जा सकता, यह हो गया, अब सोचिएगा, आपकी सा cause sake, sake और court का value कैसे निकाले, दोस्तों बहुत ही असान है cause sake का भी निकालना, ठीक है, cause sake निकालने का भी यही एक टिकनीक है, सिरफ आपको समझना है, समझो कि कैसे, जब मेरे साथ आप करो होगी, ठीक है, और तिरपान स्टीडी सेंटर के साथ जुरो होगी, तब ही आपको तरह तरह के चीजे सक सिखने को मिलेगा, ठीक है, यहां ही, सारे तरह के coaching आपको प्राप्त हो जाएगा, जो कहीं और जाने के आपको जरूरत पड़ेगा ही नहीं, ठीक है, अगर आपको होगा कि जब हमारा इस टूप में वेल्यू है, तो मैं आपको एक बात बताया था, ठीक है, हम मैंने आपको क्या बताया था, कि साइन क्या होता है, साइन जो होता है, आपका क्या, देखिए, यह मैंने बताया था, तो इसको निकालना कोई मुस्किल नहीं है, देखिए, मैं मैंने आपको ट्रेंगल बता रहा था, कि अपने अपने देखा होगा, कि अगर हम कोसेक में जाएंगे, तो है पोन पी हो जाएगा, ठीक है, यही बोला था, तो तो सेम इसमें भी ऐसा ही है, अगर इसका 0 है, तो 0 क्या हो जाएगा, Note define, क्या हो जाएगा? Note defined में आ जाएगा, यह 0 में, ठीक है, अगर इसका है, तो इसका value क्या हो जाएगा, सिरफ 2 रहेगा, क्योंकि प्लट जाएगा, मैंने अभी कहा है ना समझाया है आपको कि जब sign का ultra cosmic होता है तो सारे values होता है पलट जाता है अगर यहाँ पर 1 upon under root 2 लिखा हुआ है तो इसका under root 2 ही होगा ठीक है अगर इसका क्या है under root 3 upon 2 है तो इसका क्या होगा 2 upon under root 3 होगा ठीक है यहाँ पर कोई trick नहीं है सिर्फ यहाँ पर समझ है जो बच्चों के बास समझ में आ गया उसको समझे कि यह table जो है 100% आ गया जब यह table समझ में आ जाएगा तो आगे class में जब यह बच्चे anti log या logarithm करेंगे तो वह भी बहुत ही असानी से समझ सकती है ठीक है जो कि बहुत ही important रहता है तो यह चीज़े जो थी बहुत ही असान था अब हमने क्या करना है आपको पता है किसको करेंगे तो अगर यह one है तो इधर भी one ही रहेगा कि one पल्टो जैसे मर्जी पल्टो उसका वेस वही रहता है ठीक है अब जो हमारे पास क्या है सेक है आपको पता ही सेक का मैंने क्या उल्टा किसका उल्टा होता ही तो यह होता है कॉस का ठीक है कॉस का उल्टा होता है ठीक है तो कॉस का उल्टा सेक होता है तो इसका भी अंडरूट 2 ही होगा, ठीक है, अब यहाँ पर 2 है, 1 upon 2 है, तो 100% 2 ही आएगा, अब यहाँ पर कुछ भी नहीं, तो क्या आएगा, नो डिफाइंड, ठीक है, देखें, कितना असान तरीके से आ गया न, कोई इसमें कोई problem थी, कोई trick थी, नहीं, सिरफ इसमें understanding थ है, समझ लिए, उनका बेरा पार हो गया, अब इसमें quote है, quote है, quote जो होती है, आपको पता है, 10 का अल्टा क्या होता है, 10 का उल्टा हूम quote मानती है, यह होता है, technician क्यों quote होता है, आगे वाले चैप्टर में आपको बहुत ही काम आने वाला है, तो इसको भी दिमाग में रख लेना के लिए बहुत ही जरूरी है, कहता हूंने कि अगर समझना है, तो अच्छे समझीए, ठीक, एक का उल्टा क्या होता है, 10, और 10 हमारे पास क्या है, पहला क्या है, 0 है, तो 0 के यहां पर 1 है, तो 1 को जैसा मर्जी कीजिए, 1 ही रह जाता है, अब देखें, यहां पर क्या है, अंडर रूट 3 है, तो 3 को प्लट दीजिए, तो क्या हो जाएगा, अंडर रूट 3, इस फॉर्म में आ जाएगा, अब लास्ट में हमारा क्या जाएगा, 90 डिग्री पे, 90 बहुत ही असान तरीके से निकाल लिया, पहला कोशन है, साइन 60, कॉस 30, प्लस साइन 30, कॉस 60, आपने फर्मूला में तो देखा होगा, बहुत ही असान तरीके से इस फर्मूले में बताया गया था, और समझा भी मैंने दिया है आपको अच्छे से, ठीक है, तो इसको पहला क क्या है, दोस्तों दिखिए, हमारे गीवन है, साइन 60, यही है न, साइन 60, ठीक है, कॉस 30, और बीच में है प्लस, साइन कितना है, साइन 30, और जो है प्लस, मन्टिफिकेशन कॉस 60, यही वैल्लिव है, आपको देखना है, साइन 60, और जिस बच्छों ने असानी से कर लिया ह उनको पता है कि sin 60 जो होती है, कितनी ही होती है, under root 3 upon 2, ठीक है, और यहाँ पर कोई निशान नहीं है, तो इसका मत्रिफिकेशन है, cos 30 देखी कितना है, cos 30 जो है, under root 3 upon 2 है, ठीक है, और plus sin 30 कितना है, साइन 30 जो है, 1 upon 2 है, into cos 60 के है, 1 upon 2, ठीक है, बच्चों, जिसको टेवल समझ है, वो बहुत ही हसान से सवाल को कर सकता है, ठीक है, तो इसी तरह से हम सवाल करेंगे, आप इसमें कुछ भी नहीं करना है, हमने, इसको समझना है, मल्टिफिकेशन करना है, आपस में, तो आपको पता है, 2, 2 को मल्टिफिसिन किजिएका कितना है, 2 ही एता है, 4 आएगा, 4 आएगा, ठीक है, और under 3 को under 3 से मल्टिफिसिन किजिएगा, तो 3 आएगा, मैं हैंका रίक रफ्यूस हो गया था, कि अंट, तो देखिए इस तरह से जो है हमारा पहले का अंसर आ गया वन देखिए कोशन में कोई मुस्किल था कोई प्रॉलम थी नहीं था क्यों कि हमने टेबल बहुत ही असान से समझ चुके हैं तो टेबल जिसको वैल्यू याद है उस सवाल भी बहुत ही असान तरीके से कर सकता है ले 10 45 स्क्वाइर में हैं प्लस कॉस ठीक है कॉस 30 स्क्वाइर माइनस साइन 260 यही है ना तो इसमें भी दोस्तों कोई बड़ी बात नहीं है सिर्फ समझने की जरूरत है कि हम कर क्या सकते हैं इसमें 1045 का वैल्ली आपको पता ही है कितना होता है 1 होता है 1 होता है तो 2 1 का square ठीक है प्लस Cos 30 का value क्या होता है अभी हमने कुछ दिर पहले भी Cos 30 का value क्या था Under root 3 upon कितना होता है 2 होता है तो इसको हम क्या करेंगे Square लगाएंगे minus sin 60 का value क्या होता है यह आपको पता ही है कि इसका भी under root 3 upon क्या होता है 2 होता है यह हो गया तो यह square हो गया ठीक है अब हमने इसमें क्या करना है देखिए जब यह हो चुका है तो सवाल भी बहुत यहसान तरीके से हो जाएगा देखिए यह है तो 2 का square होगा तो आपको पता है यह कि 1 ही इसका value बनता है ठीक है करते हैं तो 2 3 ही आता है ठीक है तो यह confusion में आप मत रहिए क्योंकि अब कुदर पहले मैं भी यहाँ पर confused हो गया था तो ऐसे confusion में मत रहिए ठीक है क्योंकि आपको मुझसे तेज बनना है माइनस देखिए क्या हो जाएगा यहाँ पर 3 upon 4 आप ध्यान से देख सकते हो कि यह माइनस में यह प्लस में है तो जर्नल सी बात है यह cancel out हो जाएगा तो आपका अंसर कितना रहज बन जाएगा देखिए 2 कि 2 ही बच गया ना 2 बच गया तो इस तरह से जो है आपका अंसर बहुत ही असान तरीके से निकल गया ठीक है दोस्तों कोई मुश्किल था कोई मुश्किल सवाल में नहीं होना चाहिए और नहीं आपको मुश्किल लगना चाहिए ठीक है अब देख लेते हैं हमारा जो है 3rd question जो है काफी important है इसको most important में से जाना जाता है और इसको बहुत से teacher जो है refer करते हैं कि बच्चो इसको जुरूर करके जाना क्योंकि बहुत important भी है थुरा lengthy भी है तो बड़े ध्यान से आप समझने कोशिश कीजिएगा कि इसमें है क्या और कैसे हमें करना है तो हमारा जो है 3rd question है जो बहुत ही महत्वपून है इसमें दिया हुआ है cos 45 degree ठीक है यही दिया हुआ है और क्या दिया हुआ है sec 30 ठीक है प्लस cos sec 30 यही सवाल है सवाल तो बहुत छोटा दिखता है लेकिन कहते है न छोटा चीज जो होती है घात भी बहुत तगरा करता है है छोटा लेकिन आप देखिएगा यह छोटा सवाल जो है कितना बरा में convert हो जाता है मैं तो ऐसे systematic ही करने कोशिश करूँगा लेकिन सवाल जो है अब देखिएगा तो पता लगएगा देखिए cos 45 का value क्या होता है जो भी cos है क्या है यह cos 45 का value जो होती है वो क्या होती है ठीक है तो वो होती है cos 45 का value 1 upon under root 2 होता है ठीक है और नीचे क्या है सेक 30 का value क्या होता है सेक 30 सेक 30 का value देखिएगा तो क्या होता है यह होता है 2 upon under root 3 ठीक है और plus क्या है हमारे पास जो cos 30 है cos 30 है तो sin 30 का value जो होता है 1 upon 2 होता है तो cos 30 है उसका 100% जो है इसका 2 ही होगा क्योंकि उसका उल्टा होता है तो हमने अभी भी समझा है ठीक है आप देखिए किजिए इसको आप क्या कर सकते हैं पहले तो हम क्या करेंगे देखिए 1 upon कितना है अंडर root 2 है तो नीचे किजिए पहले solution अंडर root 3 कॉमल ले लिया हमने ठीक है तो 2 plus 3 अंडर root 2 LCM ले लिया हमने ठीक है तो क्या होगा 1 upon अंडर root 2 upon क्या हो जाएगा 2 plus 3 अंडर root 2 upon अंडर root 3 आप हम इसको क्या करेंगे simply form में लिखेंगे तो यह देखिए 1 upon क्या हो जाएगा अंडर root 2 इन 2 यह जो होगा ऊपर चला जाएगा क्या हो जाएगा यह कर जी किजिए ऊपर चला जाएगा ठीक है ना नहीं साथ मैंने कुछ यह 2 है ना और अंडर root से किया नहीं यह 3 आएगा यह 2 हो जाएगा मैं भी देखिए गलत कर रहा हूं यह 2 होगा यह 3 होगा ठीक है क्यों क्योंकि यह हमने इससे किया ना लिया है इन दोनों का तो इसका वन होगा तो इसका यह ऊपर चला जाएगा तो हमारा क्या होगा देखिए यह पलट जाएगा यह अंडर root 3 उपर चला जाएगा ठीक है और यह जगा 2 प्लस 2 अंडर root 3 यह आ जाएगा अब हम क्या कर सकते हैं इसमें यही बास समझने वाली बात है अब देखिए इसमें से 2 जो है common हो सकता है हो सकता है ना तो इसको common कर लिजिए तो क्या होगा 1 upon under root 2 into 2 common कर लिया तो 1 प्लस under root 3 यही बनेगा ना और उपर इसको छोड़िए इसको आजाएगा under root 3 यही बन जाएगा कुछ ऐसा ही सवाल आपको दिखेगा क्यों क्यों हमने जो है simplify किया है तो ऐसा ही base बनता है अब हमने क्या करना है क्योंकि दखिए यह तो 2 है तो under root को हमें पहले खतम करना पड़ेगा फिर इसको खतम करना पड़ेगा तब जाके सवाल जो है अपना सही form में आएगा ठीक है तो हम देख लेते है under root 3 हो गया लेकिन हम क्या करे अज़ए यहां लिखेंगे under 3 ठीक है यहां लिखेंगे minus one minus under root 3 से both side ठीक है both side multiply करने पर ठीक है क्या लिखेंगे both side multiply करने पर क्योंकि तब हमकि जाके हमारा solution हो सकता है जाब हम हम इसको rationalize करेंगे तो तो देखे क्या करेंगे लिख दिया हमने तो हमारा सवाल क्या बन गए under root 3 ठीक है under root 2 into 2 1 plus under root 3 ठीक है यह हो गया और हमने क्या करना है multiplication 1 minus under root 3 upon 1 minus under root 3 यह ही हो गया अब आपको पता ही है कि यह जो होती है यह plus में रहेगा और यह minus में रहेगा तो इसको आपको पता है कि यहां A-B का formula apply हो जाएगा यह तो बाते दो राय नहीं है ठीक है एक square minus B का square ठीक है ठीक है तो यह बन गया आप देखिए क्या हो सकता है जब कि मैंने formula लिख दिया है तो यह square form में आ जाएगा तो क्या हो जाएगा under root 3 ठीक है 1 minus under root 3 ठीक है और यहां जगा 2 into यहां under root में आएगा into 2 तो यह देखिए 1 का यहां पर square हो जाएगा ठीक है और यहां minus under root 3 का square यही होगा ना क्योंकि formula में हमने लगा दिया absolute multiplication कर दिए under root 3 minus 3 क्योंकि इससे multiplication होगा तो 3 में आ जाएगा अब क्या होगा under root 2 plus 2 1 minus 3 क्यों क्योंकि square चर गया तो यह 2 आ गया अब देखिए क्या हो जाएगा under root 3 minus 3 upon under root 2 plus 2 into minus 2 यह बन गया अब देखिए हमें क्या करना है अब मैंने कहा था था ना कि under root 2 को भी आपको खतम करना पड़ेगा अगर under root 2 रहेगा तो यह आपको problem create करेगा तो देखिए क्या होगा अब हम लिखेंगे under root 2 से both side both side multiplication both side multiply हिंदी वाले बच्चे चो होंगे यह लिखेंगे कि under root 2 से उपर नीचे गुना करने पर ठीक है ना कि उनको भी confusion न रहे इसलिए बताना मुझे जरूरी समझता हूँ ठीक है तो देखिए under root इस औरी यहाँ पर multiplication है confuse मत होईए into 2 into minus 2 into under root 2 into under root 2 क्यों under root multiplication होगा तो आपको पता ही इसका क्या बन जाएगा 2 बन जाएगा ठीक है क्या बन जाएगा 2 तो क्योंकि हमने इसको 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 multiplication कीजिए कितना हो जाएगा under root 6 यही बनेगा ना under root 6 हाँ फिर इसके बाद क्या होगा यह under root 6 बनेगा तो minus 3 under root 2 यह बन जाएगा अब देखी क्या हो सकता है अब नीचे क्या हो जाएगा 2 into 2 into minus 2 ठीक है तो यह कितना बन जाएगा देखीए यह बन जाएगा आपका under root 6 minus 3 under root 2 तो नीचे कितना हो जाएगा minus 8 यही बनेगा ना जब minus 8 बन गया तो आप देखीए इसमें से जो है simplify में किजिए 3 under root 2 ठीक है plus under root 6 यह बन गया तो आप जो है minus क्या काटने के लिए मैंने ऐसा किया है तो देखीए minus को मन कर लिए 3 under root 2 minus under root 6 upon minus 8 तो cancel out तब जाके जो है इसका answer जो है दोस्तों यह बनेगा आपका जो है answer इसका बनेगा 3 under root 2 minus under root 6 upon 8 यह जाके answer आपका जो है बनेगा सवाल में कोई मुस्किल नहीं था सिर्फ करने के तरीके आपको आना चाहिए तो देखा दोस्तों कितना असान तरीका से जो है सवाल हमने किया है ठीक है तो ऐसे ही आपको करना है इसमें सवाल में के infusion मत रहिए बहुत ही असान तरीके सवाल है यह दिख रहा है बहुत बड़ा लेकिन है बहुत ही असान क्योंकि जो बच्चे को कर ढढ़ा करने आता है उनके लिए यह सवाल मुस्किल नहीं होगा ठीक है जो मुस्किल समझते है वो सवाल नहीं कर सकते है तो यह बहुत ही तरीका से हमने किया है अगर ध्यान से आप देख लेना ठीक है अगरा देखते है कोशन हमारा क्या है अगरा कोशन हमारा चौथा है यह भी बहुत ही महत्पुन में से माना जाता है ठीक है एक्जामनर का हमेंसा फेवरेट रहा है तो आप भी इसको समझ लिए कि जो जो कोशन मैं बहुल रहा हूँ न वो 100% कहीं न कहीं एक्जाम में आपको दिखी जाएगा ठीक है यह है 45 जगर नहीं है तो मैं नीचे लिख देता हूँ अगर अभी भी बुक नहीं लिकालो दोस्तों निकालो क्योंकि मैं भी मिस्टेक कर सकता हूँ तो आप बता सकते हो कि मैंने मिस्टेक किया है ठीक है न तो आप बुक नहीं निकालते हो लगे जाते हो मुबाइल पर दोस्तों सही नहीं है साथ में बुक लिंगर होगे तो बहुत ही मज़ा आपको भी आएगा करने में देखिए कॉस 60 है ठीक है प्लस क्या है हमारे पास कॉट 45 डेग्री यही है न कॉस सवाल इसी तरह से होगा ठीक है बुक में आप देखिए अब हमने इसमें क्या रहे गया है हमारा जो इसमें है सिरफ इसमें फर्मूला को है अपलाई करना रह गया है तो अपलाई करने के लिए फर्मूला में हम क्या देखते हैं हम क्या करते हैं पहरे देखिए साइन 30 का जो वैल्ली होता है क्या होता है साइन 30 का वैल्ली जो होता है 1 upon 2 होता है ठीक है प्लस 1045 का value आपको पता ही है कि 1 होता है ठीक है अब इसका पता है तो आप क्या रहे गया हमारे पास आप रहे गया क्या ये cos x 60 cos x 60 आप देखोगे तो वो है minus 2 upon under root 3 ठीक है देखिए जब value पता होता है तो आप सवाल को भी बहुत यसान तरीके से कर जाती हो अब ये हो चुका है तो आप क्या रहे गया हमारा देखिए अब हमारा रहे गया नीचे वाला तो सेक 30 का जो value क्या होता है हमें पता है cos के उल्टा होता है तो cot का उल्टा 3 upon 2 होता है एक mark यहां तक दे देता है apply करने का क्योंकि अगर apply आपका सही था तो examiner को लगता है कि शायद बच्चे के पास time room कम था तो वो question को आगे नहीं बढ़ा सका तो इतने के भी आपको एक number मिल सकते है अगर आपने apply सही से किया है अब क्या रहे गया आप देखिए इसमें हम क्या कर सकते है करना एक ही हो सकता है कि LCM लेके हम solution आगे बढ़ें तो हम LCM लेके ही आगे बढ़ेंगे LCM लिया कितना का यहां पर टू अंडरोट 3 का यही बनेगा ना LCM अब देखिए इसमें क्या कमी है हमारे पास under root 3 है under root 3 ले लिया इसमें हमें दोनों कमी है क्योंकि यह upon 1 आएगा यहां क्या हो जाएगा 2 under root 3 अब यहां क्या कमी है 2 का तो minus 4 हो जाएगा क्यों 2 टू जा 4 तो इस तरह से हमारा बन गया अब हमारा क्या है नीचे वाला नीचे वाला पॉर्सन क्या कहता है इसमें भी under root 3 अपवन क्या बनेगा 2 ले बनेगा अब यहां पर किस की कमी है 2 की कमी है तो 4 हमारा आगया क्योंकि आपको पता है कि under root 2 यहां से आएगा तो यह 4 आएगा ठीक है क्योंकि 2 से इसको मेल्टिफिशन किया तो 4 आगया अब इसमें देखिए क्या कमी है यह है under root 3 की कमी दिखा रहा है मुझे और इसमें कुछ भी है तो दोनों ही कमी है तो क्या हो जगा प्लस 2 under root 3 देखा असान तरीका से हो गया ना सवाल जब यह असान तरीका से हो गया है तो अब हम क्या कर सकते हैं देखिए ठीक है कुछ हम प्लस माइनस अभी करना बांकी रह गया है क्योंकि इतना बड़ा numbers को करना सभी करम में हम करेंगे तो शायद हमारे लिए मुसीवत बन जाए अब देखिए यह under root 3 है यह भी under 3 है तो कितना जगा 3 under root कितना जगा 3 माइनस 4 ठीक है और यहां क्या बन जाएगा upon 2 under root 3 यही बनेगा ना अब इसके बड़े वाला नीचे को क्या किया जाए ठीक है तो हम क्या कर सकते है इसको भी वही करेंगे क्योंकि यहां पर तो जगा है नहीं तो हम जो है आगे हम करेंगे देखिए यहां पर जगा नहीं है खतम है तो हम इसको है यहां पर कर लेते हैं नीचे वाले पार्ट को तो यह देखिए यह है यह है तो कितना जगा four plus three under root three upon ठीक कितना जगा two under root three तो इस तरह से जो है सवाल यहां तक पहुंचे अब हम क्या कर सकते हैं इसको हम cross multiplication करके देखते हैं ठीक है तो इसमें क्या हो जाएगा three under root three minus four upon two under root three multiplication by यह चला जाएगा उपर तो two under root three upon four plus three under root three यह हो गया अब देखिए यह cancel out हो जाएगा ना simply यह तो क्या रहे गया हमारे पास यह रहे गया three under root three minus four और नीचे रहे गया four plus three under root three देखिए दोस्तों सवाल अपना तरीका से किये जाता है तो काफी समझ में आता है ठीक है अगर आप भी कीजिएगा सही धंग से rule regulation से तो आपको शायद problem ना है आप देखिए यह प्लस है तो आपको पता है ना कि हम rationalize करेंगे यानि हम तो इसको क्या लिखेंगे four minus three under root three से both side multiply करने पर यही लिखेंगे ना ठीक है यही लिखेंगे multiplication करने पर देखिए क्या हो जागा three under root three minus four ठीक है और four plus three under root three into four minus three under root three और यहाँ जागा four minus three under root three अब देखिए कितना असान तरीका से हो गया आपको पता है कि यहाँ plus है यहाँ minus है तो हो ही a का square minus b का square is equal to a minus b और a plus b का formula प्लाई हो जाएगा दोस्तों यह मुह पे याद होना चाहिए बार बार लिखने से कुछ नहीं होता है ठीक है तो आपको लिखना जोड़ी है कि मैं कैसे लिखूं अब देखिए यहाँ पर क्या हो जाएगा इसके इसको किजिए कितना है कि माइनस 16 इसको इसको होगा माइनस 16 इसको इसको किजिए तो प्लस 12 अंडर रूट 3 यह आ गया बहुत ही सान तरीके से आपको पता ही है कि इन दोनों के square हम चलेगा तो 4 का यहाँ हो जागा square माइनस 3 अंडर रूट 3 का square हो गया ठीक है कोई मुश्किल था कोई doubt तो यहां तो आपको समझ में आ गया होगा अब जो हमने क्या करना देखी यह अंडर रूट 12 अंडर रूट 3 है यह भी है तो दोनों को प्लस कर देंगे कितना जागा 24 ठीक अंडर रूट 3 और माइनस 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 प्लस तो 13 यानि कितना जागा 43 यह हो गया अब सव ठीक है यह आ गया अब देखी क्योंकि हम माइनस है तो देखी 24 अंडर रूट 3 माइनस 43 ठीक है मैं simply ही करना है कोशिच क्यों मैं चाहता तो अभी से सवाल स्टार्ट करते आगे करने का तो आपको पता है इसको माइनस कीजिएगा तो माइनस का 11 आएगा लेकिन 11 माइनस में नहीं अनसर होना चाहिए ठीक है तो इसको में बिदलने के लिए हम क्या करें को साइट को चेंज कर देगे ठीक है फ्लस 24 अंडर रूट 3 ठीक है तो हम क्या माइनस 11 यह लिखेंगे अब अगला स्टेप क्या बनेगा देखिए जब यह माइनस है तो मा플न को कोमन कर लीजिए तो 43 ठीक है और क्या हो जागा माइनस 24 अंडरोट 3 और यहा नीचे क्या जाएगा माइनस 11 तो यह cancel out हो जाएगा तो क्या रह जाएगा आपका 43 माइनस 24 अंडरोट 3 अपॉन 11 तो इस तरह से जो है अंसर बहुत ही असान तरीके से आपका आजाएगा कोई doubt था कोई मुश्किल था तो आप मुझे पूछ सकती हो अगला question हमारा कौन सा है वो है 5th यह भी question काफ़ important है ठीक है देख सकते हो इसमें क्या है दोस्तों देखिए इसमें है आपका 5 cos का square 60 ठीक है plus 4 sec का square 30 degree minus में क्या है 10 45 का square यही है और upon में क्या है देखिए upon में है sign ठीक है sign क्या है हमारे पास sign sign square 30 ठीक है plus cos square 30 इस तरह से जो है हमारा सवाल है ठीक है अब इस सवाल को जो है असान करने के लिए आपको पता ही है do regulation को अगर हम follow करेंगे तो असानी से ही हो जाएगा ठीक है तो चलिए हम सवाल को देखते है cos 60 का value क्या होता है आपको पता ही होगा क्या होता है 1 upon 2 होता है को square कर दीजे plus sec 30 का value क्या होता है तो sec 30 के क्या होगा क्या होगा दोस्तों बताइए पता ही जल्दी फटा फट 2 under root 3 ठीक है और आपको पता ही है कि 10 45 का value तो 1 ही होता है यह तो मुझी भी मालूम नहीं अच्छे से ठीक है अब सान 60 का कितना होता है value सान 30 का value तो 1 upon 2 होता है का square cos 30 का value क्या होगा देखिए उसके यानि under 3 upon 2 होना चाहिए क्योंकि उल्टा हो जाता है under 3 upon 2 तो यह आ गया कोई मुश्किल था नहीं था चली अच्छी बात है मुश्किल नहीं था अब हमने क्या करना है इसको देखना है क्या square हो सकता है तो कर लिजी फाइव उपॉन कितना हो जाएगा 4 क्योंकि 2-2 जा 4 प्लस क्यों क्योंकि मैंने भी मिस्टेक यहां पर किया हुआ यहां पर 2 आ जाएगा ठीक है तो क्या हो जाएगा यहां पर देखिए 4 हो जाएगा 4-4 जा 16 मैं डिरेक्क कर रहा हूं ठीक है अगे देखते हैं क्या हो सकता है सवाल में अब हम चाहें तो यल्सियम ले सकते हैं 5,3 जा, 12, 12 आएगा तो इसको हम किसे मल्टिफिशन करेंगे किसे करेंगे 5,3 जा 15, ठीक है 15 आगया अब यहां पर क्या आएगा 64, यह होगा न, और यहां कितना हो जाएगा यहां कितना हो जाएगा, बताइए 12, माइनस 12 यह है, अब नीचे क्या है, देखिए 4, 4 जा कितना हो जाएगा 4, 4 जा 16 ठीक है, 4, 4 जा कितना हो जाएगा दोस्तो 4, 4 जा 16 लेने की क्या जरूर आता है हम 16 क्यों करें, क्योंकि 4 4 तो 4 यह सेम है, मैं अभी थोड़ा सा प्रॉलम में हूँ, 4 आ गया यहां, अब देखिए, इसको एजल से लिचे, 1 प्लस 3, तो कितना आ गया, देखिए, सवाल बन चुका है न, इन दोनों को प्लस कर दीजिए, 9, 79 minus 12, upon 12, ठीक है, और नीचे क्या हो जाएगा, 4 upon 4, तो 4 से 4 cancel out हो जाएगा, जनल सी बात आपको, इस बात कितना knowledge है ही है, ठीक है, आप इसको minus कर दीजिए, कितना जाएगा, 760 upon 12, क्या यही answer है, देखिए, कितना असान तरीके से आगया न answer, ठीक है, दोस्तों, सवाल करने का अपना एक ढंग होता है, अपना एक तरीका होता है, जो systematic चलते हैं, वो आगे बढ़ते हैं, और systematic सिरफ कहीं और आपको नहीं मिलेगा, तिरपान study center में मिलेगा, क्योंकि तिरपान study center का यह मानना है, कि ट्रिक से अधिक जो है, दिमाग लगाना बहुत जरूरी है, क्योंकि दिमाग ही सबसे उपर है, और सबसे दिमाग ही आगे रहेगा, ट्रिक जो होती है, हर जगा stick नहीं बैठती है, वो कहीं कहीं ही काम आता है, बागी हर जगा फेल होती है, तो ट्रिक पे हम नहीं चलके हम जो है माइंड पे यूज किये हैं ठीक है दोस्तों अगर अगर आप ने आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक जरूर कीजिए और एक बात जो बहुत जरूरी है तिरपान स्टेडी सेंटर नया है इसलिए तिरपान लिकिए और तो इसलिए अभी भी कह रहा हूँ जो आपको मुबाइल में जो रैड हो रहा है सब्सक्राइब लिखा हुआ है तो सब्सक्राइब की बटन जरूर बज़ा देजिए और एक घंटी जरूर बजा लिजिए जिससे कि आप तिरपान स्टेडी सेंटर के साथ जुर जाईएग और हमेशा इसका फैदा ही आपको मिलेगा आपको इससे नुकसान कभी नहीं होगा यह मेरा विश्वास भी इसमें ज्यान का भंडार है पढ़ने के लिए बहुत कुछ है ओके दोस्तों आपने त्रपान स्टेडी सेंटर के साथ व्यतीत किया इसलिए धन्यवाद आपका सम पून था आपने अपना महत्तिपून समय दिया और देखा समझा तो इसको अच्छे से समझीए अच्छे से कीजिए कौपी बे और बड़े मस्ति से आगे बढ़िए ठीके दोस्तों अपना ध्यान रखना बाए